कि यह हैं मुंबई शहर हिंदुस्तान के बिजनेस सिटी यहाँ पर हर तरह के लोग रहती तेरी तो दिखता नहीं है क्या पूरा पूरा तोड़ दिया है यह रहन्धा है क्या बादू आप चलिए आप चलिए आप चलिए लाइस निकालो लाइस निकालो उसका अठीक कि चलो ठीक करा दो चलो सब्सक्राइब चलिए नोटा से बीचना चाहिए था उसे के क्योंकि इनकी बहुत सी हरकतें बापू जैसी हैं हमारे बापू पुलीस फॉर्स में हैं इन्हें में बापू की तरह इंसा से नफरत है हां लेकिन ये कभी नाकाम्या भी नहीं हुए ना एक बाल भाई पारा नहीं करते ही लिए जो पड़ी है इन्हें शराब पीना जुआ ख हैं ये जानुवर को साथ दूब बड़ी खुशी से लगाते हैं ये बच्चे कितने खुश हैं बच्चों की खुशी की और कई निसाले हैं जो बयान नहीं की जा सकते हैं तो मैं बताओं इनकी सिर्फ एक बेटी है अंत्रा ये अपनी बेटी से इतना प्यार करते हैं कि उसे अपनी मां कहार पकारते हैं इनका अगर बस चलता तो ये घेर सारे बच्चे पैड़ा करते लेकिन नहीं इनकी पत्नी मंथरा का ख्याल था ऊचा है ये ब्यूटी बार्लन में मुलाजम है ये लो कि आधा ये क्या करें मैं पुलिस वाले से नहीं ले पुरा मान जाओंगी भंगन कहीं की सिर्फ दस रूपे देती है और कहती है खर्च करकर के हैरान हूं इंस्पेक्टर पार्टिल है इसलिए अगर राम प्रसाद यह सब्टर करता न उसे तब उसका दिवाग ठीकाने रहता लेकिन राम प्रसाद तो मेरी किस्मत में लिखा था पांच महीने से एक नई सैनल के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हूं है बार बार वही पुरानी चपल मोची से ठीक करवा के लिए आते हैं अब वही चपले मुझे किस नी पढ़ेंगे इस ब्यूटी पाला में बारसो तक हां अरे मनु भाई हाई बेबी लगता है नाराज हो यह है मनु भाई इनका काम है बड़ी-बड़ी बाते करना और जूट बोलकर अपना उल्लू सीधा करना तो आया था लगता है मेरे बिना मन नहीं लगता है यहां के चोटे-चोटे लोगों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर मैं तो तंग आ गई था आप जैसे लोग थोड़ी ना आते हैं ब्यूटी फाला में पता ही आज क्या करो आपके लिए हैं का त्या बर मसाज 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 पीछे पड़ा है मनुभाई एक खोखा कर दो एक खोखा कर दो मैंने बूला ठीक है करोड करोड सीफेस के सामने प्रापर्टी लिए न उसमें आज कल मनी मारके इतना टाइट है बेवी कि स्टार लोग मनुभाई के पिछे नहीं पड़े तो किसके पिछे जाएंगे आप सारोगा को एक खर दोगे देना पड़ेगा क्या होता है कि जब रिलेशन बनाया तो उससे निभाना तो पड़ेगा और आज कल करोड की किम्मत है क्या खोखाई तो है मनु भाई आप मुझे बोलो-बोलो बोलो देने तीचए अब बोलो भी मुझसे क्या शर्माना इतनी चोटी बात के लिए इतनी बड़ी शर्ण कब मिलना है बोलो कहां मिलना है यहां बुला ले एक काम करते हैं शारुक मियां को यहां ही बुला लेते हैं बात में अपने ही आथों से उसका मालिश पॉलिस सब कुछ कर देना मजूर है चलेगा मंनु भाई श्राब बैठाय है यहां पर स्टार की लाइन लगा दूगा मैं सापको फोन दो बात्रूम में नहीं जाता है तो को बोलना कि मनु भाई को फोन करें में मेंड़ीटल करें बार निकलके उके रहुत लेकिन ले आऊँ गांगा मैं मैं कभी विए उसक्तों क्या जा बापू का बिल मेरे अकाउंट में डाल देना पाज में सटल करेंगे ओके लेकर मनुभार दूसरा हाथ में जब आमीर खान से मिलने जाओंगा तब अभी तो शारुक टैंस हो रहा होगा बाइबी अ शारुक लेकर वो तो शादी शुदा है तो क्यो अब अब आपू ड्यूटी बजा के अब रात की पहली शुरूरू आउना बापू क्रिकेट खेलेंगे आउना बापू टेस्मेंच केलेंगे ना बेटे मैं बहुत थक गया हूं खेलो ना डैडी प्लीज मेरी लिए मैं आपको अपने हाथ से खाना खेलाओंगी प्रॉमिस प्रॉमिस एक शर्थ पे पैटिंग मैं करूंगा अब बॉलिंग मैं डन सुना है मंत्रा जी दस साल बड़ी है बापू से फस गये बेचा रहे दादा जी का वचन जो था और बा वचन का इसे तोड़ते इनकी जिन्दगी का एक नियम है सर्जू यह वचन कभी नहीं तोड़ते कर ली शादी अरे शादी नहीं बर्वादी कहो बर्वादी यह तो बापू है इसलिए मंतरा जैसी को छेल लिए बड़े बड़ों की हेकडी निकल जातु अरी धीरे बोर य यह सर की खेती तेरे को मुंदवानी है क्या खेले की हाथ कभी टूंडा हाथ भी जेब से निकाल दिया करो किंग डॉन वाव क्या लगती है रेखा क्या फिगर मेंटें किया रेखने माइक और मुझसे कम से कम दस साल तो बड़ी होगी लेकिन बिल्कुल भी नहीं रगते कि मांतरा भूक लगी है खाने को कुछ मिलेगा राम मैं भी बनाऊंगी ऐसा ही फिगर हां तो मेरे स्काइश शॉपिंग से एक्सराइज मशीन लेके आऊ ना कितने दर उसे में क्या रही हूं तुम्हें क्या एक्सराइज की ज़रूरत तुम तो ऐसे ही रेखा जैसे लगती ह पाते मत बना अभा कितनी मोटी और थुल्थुल होगी आजकल में परफेक्ट फिगर तो मेरे तब हुआ करता था जबारे शादी हुए थी मां अभी भी अब क्या लगती है तू चुपरे कैची की तरह जबान चलाती है बड़ो के बीच में और सुबसे कहा थी तू आवार कहा से आते हैं वो भी तो तुम्हें तरह इंस्पेक्टर ही है ना लेकि उसकी बीवी को देखो वाह आजाए थी मिसेज पार्टिल पालर में पता नहीं क्या क्या करवाने अपने नेल्स को इसको इसको मोबाल फोन पर अपने नौकर के साथ रेसीपीपर रेसिप्रिया डिस मंत्रा मंत्रा तुम चान्तियों मैं बेमानी के पैसे नहीं खाऊंगा लेको जैसे भी है हम खुश है मैं तो भूली गाई सी तुम्हें तो धरम राजुदिष्टिर बन कर रहना है पस रहना है आपनी शैन्चाए कुरसी पर बाकी भले करीभी कह अगवे छुलसते रहें मरते रहें सड़ते रहें तुम्हें इससे क्या है न एक सज़ी सी नेल पॉलिश लेने के लिए कितना सोच मुझ से शादी करने से पहले तुम वही रहते थे बाबु जी और दादा जी के साथ लेकिन जब बुरा है नहीं तो बुरा लगेगा क्यों खेर छोड़ो इन बातों को भूख लगिये खाना लगा तो प्लीज हां ममा मुझे भी बहुत बूख लगी है आज आपने कुछ बनाया है आज सुमवार मेरा उपवास मैं खाना क्यों बनाऊं फ्रिज्टा टोल लो जो मेंने खा लेगा कि नाइट हां बोलिये चले अपने धावे पर चलो डैड़ी मैं कुछ सोच रही थी अच्छा तो आप सोचती भी एं डैड़ी आच्छा बताओ कि लो की तो लौ कि के सोच रही थी कि मैं मैं हाम मैं सोच रही थे कि मुझे एक भाई चाहिए यहाय बोले जबन जरूरी एक बर आप्श है ऐसा क्या जरूरी हो गिया क्यें कोई में साथ खेलन stop कि इन्асть ज्मिन पर जातिया कि अगर वह किंसी अगा तो ंए चैरिकम संद हử विपने혀 II कि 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 साथेड़ाई वी तो ओगी उसे प्यार तो करूंगी उसे राखी बांदूगी पैसे मिलेंगे मुझे और जब वो बड़ा होगा किसी की हिम्मत नी होगी छेड़ने की फाइदा तो है कुछ करूना देड़ी प्लीज ठीक है तुमारी माँ से बात करता हूं येलो खाना आ गया पहले खाना का लो लो येलो और फिर शेड ने चुहे से कहा येलो आप तो सो गई क्या खाना था देड़ी अपने को सो नहीं दा गई नाची कर्ण गुनाइट कुछायओ मंत्रा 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 राम अभी पापा मेरे सपने में आये थे मेरे आख लगे थे कि अचानक बिजली के कड़कने के आवाज हुई चारों और बादल ही बादल चागए और बादलों में से पापा यू निकल कर मेरे सामने कड़े हो गए अच्छा बाद दुखी लग रहे थे इतना दुबला मैंने आज तो कभी नहीं देखा उने मानने के बाद भी लोग दुबले होते हैं क्या पता नहीं शायद मेरी फिकर में दुबले हो गया हूंगे तो मैं नहीं पता हमारे गरीबी को लेकर बहुत परिशान थे वो कि लेकिन हम वैसे गरीब ही तो नहीं है। पापा एक खास वजह से आये थे हमें पर देने। नंबर कहीं लॉट्री का नंबर तो नहीं हां पिल्कुल पापा ने का जा मनतुव शादी की सालगेर का लॉट्री टिकट ले ले माला माल हो जाएगी। अरे नहीं। अरे नहीं क्या पापा का दियाओवा नंबर है हमें जल से जल दे लेना चाहिए कर जूटी पर जाओगे शादी की सालगिरा का लॉट्टी टिकेट ले आना शादी की सालगिरा तो याद है ना तुम्हें अरे कैसे भोल सकता हूं लेकिन मंत्रा तुम्हारे ताउ और मामा जी अब भी इस से पहले टिकेट चोड़के गये थे लेकिन उसका कुछ नहीं हुआ पापा मुझे कभी गलत नंबर नहीं देंगे समझे ना मंत्रा गुड़ नाइट मंत्रा क्या है मंत्रा अंत्रा को एक भाई चाहिए मंत्रा हमें एक और बच्चा होना चाहिए पागल हो गया है अरे पहले वाले ने मुझे इतना बच्शूरत और मोटा कर दिया है मेरा दिमाग खराब हो गया जो मैं दूसरा बच्चा पैदा करूंगी तहां हरो बच्चा बनने आई थी मैं फिर में दूसरा बच्चा बनने लाइक भी नहीं रहूंगी मैं ठांक्यी वरी माच सोजाओ मंत्रा सोजाओ मंत्रा मेरी बात मंत्रा मेरी बात क्या बात है दीपा कोई खास खबर अरे सोचा क्यों ना एक लड़का ढूल कर शादी कर ली जाए आइडिया बुरा नहीं है कोई काम का मिला स्वामिनाथन आयर 28 साल इंजिन्यर ये देख एक 55 साल के विधूर को विधूर यानि जिसकी बीवी मर गई है हाँ हाँ मालूम है हाँ तो इस विधूर को चाहिए एक सुशील घर का काम जानने वाली अच्छे स्ववाब की लड़की आगे लिखा है पहले शादी से दो देवसाई तीन-तीन कंपनियों का मालिक है पिया वावा तो एक आया रखने के लिए शादी करना चाहते हैं हजरत पिया अगर तू ऐसे ही छाटती रहेना तो मुझे दिल्ली जाना पड़ेगा क्यों वहाँ तू मुझे राइगरपुरा करोल बाग के प्रोफेसर अरोरा ज वहें जैसे तुझे तो सब कुछ पता है अपनी पसंद के बारे में बिल्कुल क्यों नहीं हाँ हाँ जड़ा हम भी तो सुने आपको कैसा लड़का चाहिए मुझे ऐसा लड़का चाहिए लाला लाला । मुझे सा लड़का चाहिए जो मुझसे इतना प्यार करे हाँ मुझे सा लड़का चाहिए जो मुझसे इतना प्यार करे कि मैं खुशी के मारे मर जाओ हाँ मुझे ऐसा लड़का चाहिए जो मुझसे इतना ब्यार करें कि मैं खुशी के मारे मर जाओ हाँ कि मैं खुशी के मारे मर जाओ कि मैं खुशी के मारे मारे में खुशी के जाओ जाओ प्रादी जाओ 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 कर दो जाओ रहाँ वो लड़का छेट चबी ना हो कुछ चंचखेément कुछ शर्मी ना हो वो लड़का छेट चबी ना हो कुछ चंचखे anterior कुछ शर्मी ना हो उसकी बातें हो प्यार भरी उसका अंडाज नसीला हो मदधोश कर जाए मुझको मदधोश जिसे मैं कर जाओ हाँ मुझे ऐसा लड़ता चाहिए जो मुझसे इतना प्यार करे की मैं खुशी के मारे मर जाओ हाँ के मैं खुशी के मारे मर जाओ कर दो कर दो कर दो मेरे दिल में जिसका उचाला हो मन मौजी हो मत वाला हो मैं उसके हमेशा नास करूँ वो बहुत बड़े दिल वाला हो वो मेरे दिल में उतर जाए मैं उसके दिल में हाँ उसके दिल में उतर जाओ मुझे ऐसा लड़ता चाहिए जो मुझसे इतना प्यार करें के मैं खुशी के मारे मर जाओ के मैं खुशी के मारे मर जाओ या नास के दिल में खुशी के बड़े gonna की आयाला.. और बैंक जाओ या सिनेमा जाओ मेरे को क्या करना है नवबजे का टाइम है ना तो नौ बजे आने का न नहीं तो क्या करूँ तुझा घड़ में जाके बैठ जै तरी को फोकड में पकार भेज़ देता हूं रोज घंटा लेटा आती है और मेरी सिकलीव सिकलीव लेना है तो लगोज बींटीड़ जमाता है जब आता है पैसे काट लिता तो बैंटी क्यों हो अगर ना रखूं तो खर्चो जाते हैं और फिर पैसे कठे भी तो करने है अलग कमरे के लिए अरे इदर किटी पाटी लगाया है क्या उदर दो दो पुलिस वाला खाली बैटा है जाके देखो ना एक तो देडी से आता उपर से मेरे दंदे का वाक्त लगाता है जा हल है कि सभी मूट कर देता भिए मेरे पीछे पड़ा रहेता हम्यशा रिखांट है एक क्या मिलेगा कि चाही है जो आप चाहें मतलब एनीवाडी एनीभाडी ना हिए भालभाई एनीथिंग एनीधिंग ऐनीथिंग शोर जै हां शो ठीक है मेरे लिए एक मटन दो प्याजा एक रोगन जोच एक चिकन कड़ाई एक मुर्ट सिर्फ जो मेन्यू में है अरे पर अभी तो आप बोल रहे थी कि जो चाहे वो मिलेगा एनिटिंग मेरा मतलब है तो आप मजाग कर रहे हैं देखिए मैं मजाग के मूड में बिलकुल भी नही देखिए का लाइ मैं ओड़र देता हूं थैंक यू सरा उसकुरा तो दीजिए का वी सर्फ विट श्मायर एक बाल बाल दीजिए मेरे लिए एक चिकन सैंडविच एक मतन ब्रदर ब्रदर ने बाल बाल बर्गर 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 टो संथे ओर बाद में तो इसनने पड़ी तो हराडै भी देघेए और आप मेरे लेक लैंट ओस और एक काफी काफी तो हम को मुझा 20 को में देदार ओवके मिलथी किसक भी आपकी तरहां के सार्टिपिकट के सिक लीव नहीव नहीं बिलती बस पांच मिनित दीजे आँए बापू पोट्टी जब आई थी तो तेवर चड़ा के आई थी जब गई है तो मिठा मिठा बोलके गई है बात क्या है प्यार से बात करो तो बात बन जाती है और कुछ नहीं मेरे को तो लगता है पहली नदर में आखे चार होने का प्रोग्राम बन रहा है सैंविच बर्गर समोसे पता नहीं सुबा सुबा इतना खा कैसे सकता है ओए ओए बापू यह चश्मे वाली पोट्टी दो आड़ा लाने में बहुत देर लगा रही है मेरे को रगता है यह चश्मे वाली फुट्टी नहीं बर्गर लाने अमरीका गई है आपके अमेरेका जाने के सकने गहने अबी? ये बापू, हम नहीं जा सके, हमारे सपनों को तो अमरीका जाने दो, आए हाए, क्या खावा देगे थे, अपनी सलमा और दो बच्चों को अमरीका लेके जाएंगे, दुनिया की सैर कराएंगे, राजकपूर की तरह गाना गाएंगे, दुनिया की सैर कर लो, दुनिया की सैर क क्यों यह तेरी इं Clean also individualिय मोंतरी और नहीं तो क्या ना लेते ओ नते देधे युण कि लगता है अपने प्यारे से दोस्त को ना पुक्खा मार के रहोगे एक दिन क्या बात कर रहे हैं देख लो ना वह फोट्टी अभी भुक्खा ही तो मार रही है कि टॉकी है लगता है चिछा लाइन पे आ गई है लीजिए है हलो इंस्पेक्टर इक्बाल सेक्टर टू-3 सा हाओ बैसेज लाउड एंड क्लिया सा लाउड एंड क्लिया अभी हाजिर होता हूं सा चलो बापू लगता है का ओफिसर को ड्यूटी पे भुखा मरना बढ़ेगा आप भूके नहीं मरेंगे मैं पैक करवा के लिए आता हूना ठीक है तो अभर मैं अपना हिस्सा मैं दे दूंगा आप चलिए ये भी ठीक है बस में अभी लाई इंस्पेक्टर आपका ओडर तैयार है नहीं हमें जाना पढ़ रहा है क्या आप ये सब पैक कर आ सकती है हां क साट रुपे पचास पैसे कॉफी के नहीं चोड़ें है ये लिजे साट रुपे पचास पैसे लेकिन टिप के लिए कुछ बचा नहीं कोई बात तीन इंस्पेक्टर मैं जी लूँगी जब दिन की शुरुआत है ऐसी हुई है तो पुरा दिन खराब ही जाएगा नहीं एक म अगर लॉट्री लगी तो हम पैसे आदे बाट लेंगे और अगर नहीं लगी तो कल आकर आपके टिप के पैसे दे दूँगा ठीक है वैसे आपका नाम क्या है भीयां मैं राम परशा IT कल का बादा करती आप करती हूँ मुझी बादे जी करती हूँ आपको टिप के देंगे जाने आप पैसे देंगे जा आने लोट्री के पैसे देंगे आनेफ मुझी अबломें म्यान से जाएग DAY 같은데 को तू कर कोगो गेटिंग लेट लेट आप चलिए मैं अभी हाया थीगा अब पैसे दिया तो इंतजार नहीं पड़ेगा तो बादा रहा अपना अप्रॉमिस इस प्रॉमिस अप्रॉमिस इस्पेक्टर राम पूछ आतम बादियों ने बस्तमर्ण 8554 को अगवा कर लिया है स्टॉप देब हाँ सर एकबाल भाई चलिए चलिए पीछे लो वो नहीं बस मैं पीछा करता हूँ परो, छिए बस प्रॉमिस अप्रॉमिस आना परो, प्रॉमिस अप्रॉमिस आना हैं से तेयों वेला हैं है है ने हैं ये जोड़ चाटन है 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 औल चाहे जए अग्परुड़ जडसी तारी जए्ट अब खरे अग्फरू है, एग्पराइप एग्परर एग लग्ष लग्वरा जए है है ढ़ प्रोगर एग तो बागा, बागा! बागा, बागा, बागा! बागा, बागा, बागा! बागा, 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 बहुत to you, बागा, on the day, क्या ममी, आज फिर से वो यूबला हुआ खाना? चिप कर्के खा? चैटोडी कहेंगी. इस उबला खाने में क्या खारावी है . मंत्रा बच्ची है रूस उबला हुआ खाना कैसे खाएगी तुम अपनी अद्वाइस मत दिया करो मैं उसकी माँ हूँ मैं जानती हूँ उसके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है चिकनी जीज़े क्यों लाकर मैं उसे हाथी के बच्ची की तर मोटा नहीं बनाना चाहती है मैं कैसे मोटी हो सकती हूँ तीन तक आप उपवास रखती है और बाकी दिन यह उबलावा खाना पागब तु चुप करेगी चुप चुप खाँ वैसे देखा जाए तो खाना बुरा नहीं है देखो खाँ खाँ के मैं कैसे फिट रहता हूँ अर अपने इकबाल चाचा को कैसे खाक आके उनकी तोन बाहर निकली हुई है राम लोट्री का टिकेट लाए हाँ ले आया तो दो क्यों जिनाब हमाने चादी कौन से साल हुई थी याद है मौंत्रा लोट्री वाले के पास 87 नंबर वाला टिकेट नहीं था तो उसे एक नंबर उपर वाला ले लिया तुमसे एक काम ठीक से नहीं होता पापा ने चादी की तारीक वाला नंबर का लेकिन तुम ये ले आए क्या करूं मैं इसका कुछ नहीं कर सकती जो करूं वो ही अच पैड़ा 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 तुमने पापा का सपने में आना बिल्कुल बेकार कर दिया देड़ा डवा जुन्दावाद कुछ जलो मंत्रा मंत्रा करें क्लों का दोस्तों वैसे तो आज का दिन बहुत ही खूब्सूरत और प्यारा है लेकिन यह दिन कईलों कि लिए बहुत लखीड़े सावित होने जा रहा है क्योंकि हम आपको सुनाने जा रहे हैं स्टेट लॉट्री स्किंशा दोस्तो, तीसरे नंबर का ही नाम जिसकी कुल राशी है दस लाख रूपई, यहां, दस लाख रूपई. भागेशाली वीजेता की टिकट का नंबर Z-32510351, दूसरे नंबर का ही नाम जिसकी कुल राशी है पचास लाख रूपई और भागय शाली विजेता के टिकट का नमबर है के 5, 3, 9, 2, 3, 7, 8, 1 और अब बारी है पहले नमबर के नामकी जिसकी गुलराशी है 5 करोड रुपए यहाँ 5 करोड रुपए और भागय शाली विजेता के टिकट का नमबर एम, वन, टू, वन, जीरो, वन, नाइन, एट, एट नमबर एक बार और सुन लिजी एम, वन, टू, वन, जीरो, वन, नाइन, एट, एट बहुँआग बहुँआग पदा ही हो भाग के शाली विजीता को बहुँ एनक्ना दुए यजयार में एक जीरो cificीưởng एक डार कात, परो बहुँआ जीरो, विदा कना सीस्टत। परोद परोद्वम माँ खाड़ खाड़ मेंसे भाग के शेरो, परोदी के शेश्चेश्य मेंसे एक जीरो में सभी शेश्यार गाड़ हाठ वे वे हु़ ञे प्रुछ इफ हका उे उना में वा एज खी वाई फगत कि पु कि वाई जोट da कि व' कि वझा नए रहा उड़वाgers है व़ थो पा कि वह रहा उऴ ख' हा कि ऑल बुछ अना, हा लग बुछ ए हा अच्च पाट क लोटरी खिले न Еके़ संथ पाट करोर के लटटी के संथ खिले टोने पाठ करोर के लिकरेख अब आप अच्छ झाओं drowned कि लिखे लटर पके लूट deposit है तर पाठ करोर। दें कि लिकरेख अब सीधर सीधर. आर, हैसह हुग है अन्तरा है est sólo अन्तरा को बतासी है ஏंतरा वैसा अन्तरा वुल एंगरी आजया भत्यारणे की बात में महुं महाही क्या है आजया वां थीक्या है आघ्टा वी मॉन नहीं हुग हम लागर वें पर महाही रिख़े 명이 . एक वाइ स्क्रीं ।ी वी आसी वशरी वोशेंट, जार थारवस ने फिरिजो, दाक है वाक्योम क्लीन दीन, मॉजिक शिस्टम ब cand i अज आई कि अअटेख लाम ऊटे हैं मैं तो याद कि लेघें ल्यएन डेक अंट्रावार मैंने परफ्यूम में लिखे, इंमपोर्टट परफ्यूम। करें, मैं सुखत करण सकतर है, मैं पूर पालर केते मैं मैं आपपालर इपण मुझा थे, मेरन अपना पालर हो कीज सोल में। नहीं नहीं, सिर्फ मेरी तरह करोड़पती और आएंगी और पारर के बाहर में एक बॉड़ लगा दूगी Mrs. Patil and dogs not allowed लेकिन Mrs. Patil को अंग्रीज ही नहीं आती हिंदी में लगा दूगी कुत्तों और Mrs. Patil का आंदर आना सक्त मना है बहुरे खड़ी रहे सर्किरे और क्या लिखो मुझे भाई ला दीजिए भाई तुम्हारे भाई किसे आएगा मैं तुम्हारे छोटा सा पपी लिख देती ओ हां कुछते का बच्चा पपी और क्या लिखो सुब कुछ तो लिख दिया मैंने चलो अच्छा है डाई करोड में यह सारी चीज़े आसानी से आतो जाएगी धाय नहीं पांच पूरे पांच करोड यह मंत्रा पांच नहीं धाय कि मैंने मैंने किसी को देने का वादा किया है क्या हां मुंत्रा एक वेट्रेस है इप की जगह मैंने उसे लॉट्री का आदा हिस्सा देने का लेकिन मंत्रा मंत्र इसको किया तुमने वादा, एक वेट्रस को, तुमने मेरे बार में सोचा है, अपने बेटे के बारे में सोचा है तुमने, हमारी अंतु, हमारी अंतु, एक दन बड़ी होगी, जवान होगी के नहीं, इसकी शारी तो करने होगी नहीं, इसके लिए लगका तो दूरना पड़े मेरी बात सुनो मंत्रा मैंने किसी को वादा किया है और प्रॉमिस और प्रॉमिस इस प्रॉमिस ओक्य आप वादा जो किया था मैं कल के लिए आप से माफी मांगना चाहती हूं I'm sorry कल पता नहीं क्यों मैंने आपको इतना उल्टा सीधा कैसे कह दिया कोई बात नहीं मैंने बुरा नहीं माना कस अब अब कैसे से यह सब क्या करें मजबूरीये नौकरी का सवाल है अब तुम्हारी तबियत कैसी रहती है नितेश कैसी है दीदी मा भी क्या सोचती होगी कि सिर्फ दुख और बोज दिनने के लिए ही उसने मुझे पैदा किया है एसा क्यों गैते हो एक हीरे जैसा लड़का मिला है उन्हें कितनों को ऐसा नसीब होता है आपके लिए और कुछ नो थैंक्स क्या हो अस लड़के को एद्स एद्स हाँ कैसे विचारी का आक्सिदेंट हुआ था फिर फिर क्या खून के साथ साथ मौत भी खरीद ली अब अब क्या बस कुछी दिनों का मिर्माने अब अड़े पीया में साब है इधर आओ इधर आओ यह क्या है 35 रुपए का बिल है पैसा नहीं लिया सर उस कस्टमर के पास पैसे नहीं थे मैं आपको अरे पैसा नहीं था तो दरवाजा बंद करना था ना किचन में ले जाके बरतन साफ करवाना था इधर खेरात बट रही है अरे यह होटल मैंने फ्री फंड में नहीं को ला मलकानी को कॉफी मैं पिलाती हूँ अला यह क्या है तौफा तौफा लेकिन इसमें क्या है अब देख लीजे मेरे लिए आपके चश्में के लिए मेरे चश्में आपके सार्फर भूल जाती है ना लाइव मैं लगा देता हूँ मुझे इतना प्यारा तौफा पहले किसी ने भी नहीं दिया रिल्यू आज मैं आपके लिए एक ओफर ले आया हूँ कैसा ओफर या तो टिप की दुखनी रखम मुझसे लोगी या फेर लौटरी का आधा हिस्सा लगता है आप मानेंगे नहीं चलिए जो आपके दिल में आए दे दीजे नाए चोईस आपकी रहेगी तो राम प्रसाज जी मैं आ डबना मांग ले सफ्ते चूट गए ना लौट्री तो लगी नहीं तरसल वे नागालाइन स्टेट की लाटरी लग गया आखरी नमबर दस रूपे लाइे लाइए मेरा हिस्सा नहीं नहीं हमें पहले यह पांच करोर रुपिय मिले हैं क्या हाँ नागालाइन स्टेट ताप करोर रुप्य जिसमें डाए करोर रुपय का आपका इस्सा देखिया राम्रशाद जी मजाग की विए खद होती है और यह तो एक बहुत ही बेर है मजाग है, आप यसे मजाग समझ रही है, कि मजाग नहीं तो और और क्या है मैं सच कहह रहा हूं पिया जी, सच आप मु आप मुझे धाई करोर रुपे देंगे याहू सब को आई-सक्रीम आब सब को मही सद्धित daod शुट गरी सकती हुआ πάाट सब्संतर गराब ओपकाण लेकिन मैं आपसे पैसे कैसे ले सकती हूं गए मुझे पैसों की जरुवत है बहुत जरुवत है udah Şज मैं छाताओ कि तुम ले लो मैं तुम आपको चानती ही यह वें चुआ तुमिंहे लेना होगा प्या अहा हो यह लेना होगी पया लेना ट हूड़ मंत्रा, दाही करोर रुपया देने का मतलब है, हर न्यूजपेपर, हर मैगजीन में तुम्हारा नाम आएगा, यहां तक कि न्यूजवीक और टाइम वाले भी तुम्हारे पीछे दोड़ेंगे, नहीं चाहिए मुझे अपना नाम न्यूजवीक और टाइम में, स्टार्डस म की कमेंट्स आएंगी, आमिताब बच्चन, मंत्रा जैसे तेवी, दुनिया में वापस कभी पैदा नहीं हो सकते, मादूरी तिक्षित, मंत्रा साक्षा तेवी है, तुम्हारी हर तस्वीर के साथ, यह बड़े-बड़े, नहीं, यह बड़े-बड़े अक्षरों में लिका ह सुनेहरी दिल की मलिका, फंत्रा प्रसाथ, आगे, पीछे, उपर, नीचे, सिर्फ तुम्हारी ही फोटव होगी, सुनेहरी दिल की मलिका, TV में, अकपारों में, मैगेजिन्स में, सुनेहरे दिल की मलिका, अरे, अपने पालर के सामने में रिक वाओंगी, Welcome to the beauty parlor of सुनेहरी आप सब्पर लेन सुनिये यह ड्रेस आपका बहुत खुबसूरत लग रहा है कहां से लिया है ऑपरिस थैंक यू डैडी आपको बता है मुमी नी ड्रेस का लिए कहां से बाडे की कि आसरी आपको बड़े किस्कॉत वाले हैं जो आपको यह दस लाग का प्राइज लेवा है और आपने क्या कर ने की सौचा है अगे मेरे हमको 50 लाग की लगी क्या करना है मैं अबीदा कुछ सोचा यह बड़ी प्यारी बेटी है आपको बस पेकी बेटी है आपको पेटी किसकी बेटी है यह मेरी बेटी नहीं है यह तो मेरी बेहन के बेटी है हमारे साथ है हमारा कोई बच्चा नहीं है Mantra, यह मेरी बेटी है, मेरी प्यारी बेटी Antra मैं समझे नहीं, आप समझेंगे भी नहीं, जाए जाए अपना काम करूें घ्राइश्पियए तक हाडो, राम, राम ओह, हाइ प्या, Mantra, मांत्रा, यह प्या है हालो मंत्रा जी, कौन ही एए इक वेट्रिस है रेस्टरांट में इसे में एने धाय करोड टिप में दी है धाय करोड रुपे वह भी टिप में येस मजा करे हैं नहीं सच कह रही है राम ने मुझे आधी लौट्री टिप में दिये जैपूर जाके बच्चों के लिए जमीन खरी दूँगा अरे भाई माने यूज करना तो मिलिटरी वाले जानते हैं लेडिस एंजेंटलमेन यहां इंस्पेक्टर राम ने धाई करोड रुपे टिप में दे दिया हैं एक मिलेट एक मिलेट अरे भाया खुल मेरी बात सब्सक्राइब टुद्धार रुप्यों को करेंगी क्या कि मैं क्या करूंगे पता नहीं ये तो वक्ति बताएगा अच्छे कामों में लगाऊंगी मैं ये नहां दिल की लगे हैं यह हमारे राम जी है ये कुछ भी कर सकते हैं वागवान के नाम पे रोगा अपका भला करें 100 रुपर और क्या हो गया तुम्हें यह को तरीका है पारबाद करने का व्रगवान लो व्रगवान आपका भी भला करें बगवान आपका हमेशा भला करें कर दो कर दो के NepR कर दो खरेंड चे रए डुमानुष। बगवानाद़ नटर्व कर दो खरेंगा बेद्चेक्ट भий में गाड़ नतर्म! कि अच्छी हराम के पिल्ले यू जोची केट्स चलोटे अज़े हादो मेरे 25 दार की ड्रेस खराब कर दे देखो ना राम ये गरीब लोग हम अमीरों की कदर ही नहीं जानते हैं राम ते जोंट डो मतरा होली है इसमें अमीर और गरीब क्या हम भी तो गरीब ही थे ना कितना अगरी नाली के कीड़े ये तो मैं हो मॉम्मी तो तो ठैर आज में तुझे ना मैं तो आओ आज पाइदा तुम कुछ नहीं कैसा तुसे मैंने तुम्हें कितनी बाल कहा है उसे इन बटकात बच्चों के साब महीं खेलने दो जी हो ये कौन है अब अरे मनू भाई आप यहा सब्सक्राइब करके आना पड़ा मुझे के लिए मुझे खास बुलाया था अपने कर पर मुझसे बोला कि मुझे सबसे पहले आपका चाहरा चाहिए रंग लगाने के लिए अब बेबी एक ही चाहरा है कि तुमको खुछ रखेगा और वैसे भी ये अमिताब की होली में वो राजसाब वाली बात में राजसाब कौन राजसाब राजकापुर साब बेबी चिंटु के पापा बड़ी बड़ी हिरोईनों कम साथ में मिलकर रंग के तालाब में डूब टाइगर एक बात कावए बैनी यहाँ के प्रस्रालिटी है इनकी एक अच्ण-धिड ुड़ों दे दो मैं तो परिशान हो गया कॉन प्रकाश अपनो पकिया प्रकाश महरा प्रकाश महरा हां अब यह पापको जंज्यर केसे दिलवाई थी पर देवानन को बच्चे लोगों की स्टोडी अच्छी तो लगे ते लिए अपने सलीम जावेश देव साब ने स्टोरी में सिर्फ एक ही ऑब्जेक्शन उठाए कि इसमें मेरे लिए डांस और गान गान का तो प्रकार गबरा गया मैंने का प्रकार तुगरा मत मेरे पाथ ए आपके राम प्रसाद जी बहुत भोले हैं भोले हैं इसलिए चुड़ेल को झेल रहे हैं चुड़ेल नहीं रइस चुड़ेल लॉट्री क्या मिली तुम्हारी चलप पर रॉनक आ गई है पिया तुम्हारा तो रंगी बदल गया है क्यों ना बदले सारे जहां की खुशी ज इतना प्यार देने वाला कि बस जी चाहता है उसके आगोश में समा जाओं खो जाओं उसकी बाहों में वो मुझे कहीं दूर ले जाए गनी वाधियों में जहां हमारे सिवा और कोई भी ना हो हर तरफ पूलों का रंग भर लाई हो फिजा और उसी का रंग चुराकर वो मु अपने महभूब की तसरीर बना में के लिए मैं चला हम गुलावों से शिरावी के लिए अपने महभूब की तसरीर बनाने के लिए अपने महभूब की तसरीर बना में के लिए मैं चली दल बुलावों से शिरावी के लिए मैं चली दल बुलावों से शिरावी मैं चली दल बुलावों से शिरावी आज की राव चरावों को बुझा रहने दो सुल्फ मत बांधों इन्हें ही खुला रहने दो अपनी चाहत का मेरी जान नशा रहने दो तेरी चाहत के हसी खाब में खो जाओंगा तेरी जुथों की सियारात में सो जाओंगा साथ छूटा तो मैं बरबाद भी हो जाओंगा तो जरूरी है वहत मेरे खजाने के लिए मैं चला रहन गुलाबों से सुझाने के लिए अपने मेह हूँ बगने तसरी बना रहे के लिए मैं चली रहन गुलाबों से चुझाने के आफनी पल की तेकी पिरियां अपनी पल की टेकी आखो पे जुका कर देखो जीन को आज समंतर से मिला कर देखो मेरे महों में चले आओ फिरा कर देखो आओ ना आओ ना आकर देखो मैं तेरी ससा कहीं से भी गुजर सकती हो दुर मैं ते जाना मुझे छोड़ के मर सकती हो तुटकर खूर की तरहा से भिखर सकती हो मैं पुम्रम हम साथ रहा मुझे को बचाने के लिए मैं चले रंग गुलावों से चुराने के लिए अपने महबों की तस्वीर बनाए के लिए मैं चले रंग गुलावों से चुराने के लिए चार सो ना जी है यह जी है जीत्वाई तैंक्यू छल नहां चल पैसे बाएर निकल चल जाल जाल निकले तुम लोग छ जाल निकलाए तुम्रोग बाकी जाइवे कर लाख खाली कर चल्दिकर है वामे पुलीस बंदूग नीचे करो बै क्याता हो बंदूग नीचे करो है आगे मत बनना ने तो बच्ची को मार दूगों मैं एलो उंकल इस्से मारू हुई पच्च कर भी हुई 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 है हुई कर दो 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 कर कर दो अजया है अजया है यह आज चाहित है कि अजया है अजया है कि अखिश्टरा राम परसाद के लिए जो भी कहा जाए कम है जितने भी तारिफ की जाए कम है माननीय मुख्यमंतरी ने इस्पेक्टर राम परसाद की बहादरी पर खुश हो कर उन्हें एक लाख रूबे का इनाम देना मनुजूर किया है और साथ में एक प्रशास्तिपत थैकि आbalance इस्पेक्टर राम परसाद शुक्रिय कमिशने साब बहुत बहुत शुक्री है दोस्तों दरसल हम सब इस इनाम और तारीफ के हगदार है क्योंकि हम सब को मुंबई पुलिस में होने का गर्व है मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि मैं इस काम्याबी के लिए अपनी पत्नी मंत्रा का शुकर बिजार हो कोई भी जोकम वरा कदम उठाने से पहले हमें अपनी बीवी अपने बच्चे और अपने परिवार का ख्याला आता है हमारे बाद इनका क्या यह सोचते हुए मैंने इनाम के एक लाग रुपिये प्लिस वाले के विद्वा सोसेशिन के लिए देने का फैसला किया है और इसके साथ-साथ अपनी बीवी मंत्रा की और से पांच लाग रुपिये भी देने का फैसला किया है शुक्तिया बापू, योग ग्रेट यह सब क्या हुरा भाई पेंटोरा साथ वह तश्वीरे का गई अचली वाइ डबल, किंग साइस बैट, हाँ मत्रा ओ दादाजी की राम तुम कहा थे, आम सो ग्लाद यू केम राम इनसे मिलो, यह जरीन हमारी इंटिरियर देकरेटर और यह है मेरा हस्बन, Mr. Ram Prasad अचली तुम लग यह आपकी वाइफ का तेस्ट बहादी अच्छा है एक्सलेंट, एक्सलेंट, वरी कूद मंत्रा, मंत्रा ओ दादाजी और पिताजी की तश्वीर का गई तश्वीर का गई तश्वीर का गई? यह राइफ किस की फोज़्ग्राफ होनी चाहिए Marilyn Monroe की Marilyn Monroe की Marilyn Monroe तो बहुत आटटी नहीं ऐस्तॐड़ी की शादी हो गई हा फिर किस की होनी चाहिए बिलकुिल मरी तरह मेरा मतलम है तुमहारी तरह सुरीन युण मेरी फोज़्ग्राफ होनी चाह मेरी आराम कुछी का गई वो बुड़ो का आश्रम है उसमे मैंने दान करती लेकिन तुम जो लाखो रुपया मुफ्त की रोटी तोड़ने वाली पुलीस अफसोरों की बेवाओं को दे सकते हो तो मैं एक फटीजर से कुछी नहीं दान करती लेकिन तुमने पिताजी और पर एक थांगी लग रहती कि मैने वेच दी मेरा मोबेर है अमारे साथ रहना भेयर भी मुष्किल और हमारे बगेर रहना भी मुश्किल अव बेवी आव भी मन्नु भाई, यूर टाइगर जा सुनो, अज श्राम को पार्टी है, आ रही हो ना? हाँ हाँ, अफ्कोस आ रहा है हमें अफ्कोस आपकी बेवी, कैसे बूल सकते हैं, आउंगी येस, फॉर्मल इंविटेशन देने की क्या आज़र हो रहती है हाँ हाँ, ऐखाय भाई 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 भाई, मन्नु भाई पंद कैसे करते हैं? राम, मन्नु भाई का फोन था, और पहला फोन ता इस सो स्वीट राम, हमें बर्दे पार्टी पर इंवाइट किया है, शिफ पर है, हम सरूर जाएगे सरीन तुम ने किच्छन के डेकोरेशन के बादे मैं बिल्कुल नहीं सोचा हो क्यों दू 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 तु में लेस्ट को बताया था ना यारो पियाजी ने डबल दाम देकर यह होटली खरीड डाले डाले तो तेरे को बता है गरीब और जरूरत मंत को खाना खिलाती रहती है एक दिन मलकाजनी रोका टोका तो उनका पूरा होटली घरीड डाला लेकिन होटल चला पाती है नहीं होटल तो एकदम फस्ट क्लास चला रही है लेकिन बापू माजरा क्या है बढ़ीं को औरी ले रहें भी आकी जागे बिल काई कुल नहीं लेते अरे अच्छा नहीं लगता अच्छा नहीं लगता काई को जूट बोल रहे हो बापू चेरा बता रहा है मनी मन लड़ू फूट रहे हैं दिल कुछ और कह रहा है जुबान कुछ और कह रही है ऐसी कोई बात नहीं अचो सुनिए आप अभी भी अमेरिका जाने का खौब देखते हैं या नहीं अरे बापू बापू चलो आप जाने की तयारी की अभी अरे तयारी की करने की है बापू सिर्फ समानिश्टो बांदना है पास पोरण तो मैं कब करके वैठाब अच्छा चलता हूं तेरी भावी को जाके खबर देता हूं कसम से आज बहुत दिनों बाद गरे लगा के चूप लेगी मेरे को अच्छा मुझे पूछना था कि वो राम प्रसाद जी बाहर क्यों खड़े वो अंदर क्यों नहीं आते राम प्रसाद जी वहीं इंस्पेक्टर राम प्रसाद जी उनका तो यहां पर हर रोज का आना जाना रहता है ना अच्छा महीं यह 薇वतानाया था क्यों कि फाइनासर और शचर की बड़ी बड़ी हस्तियों को फाइनांस करता हूं मैं फिल्में भी फाइनांस करता हूं फिल्में तो आप देखती होंगी एक बात को हूँ प्रियाजी बहगवान ने आपको को बड़ी फुरसत से बनाया है अब फिल्मों में काम क्यों नहीं करती देखिए मुन्ना भाई मन्नु भाई मन्नु भाई रजनीकान श्रॉप फुल स्टॉप लोग मुझे प्यार से करू पार्टी बोलते हैं नाई मैं फिल्में देखती हूं और नाई मुझे को एरोइन बन कड़ी को पार्टी में बूह प्राइगे अलोग उनके और आपके बगर कोई पार्टी हो सकती है क्या है हाग कि अइन है है मांना भाई वेलकम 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 आई ये रांप्रसाट जी आई ये आई ये मेरी हपी रिटोर्णस उफ दे आपी बर्दे ऐ बेभी तुम फिल्में देखती हो न अ फिल्मों में हरो एरोईन का बर्ड़े कैसे मनाते बास अपना भी यहिसाब है मनू भाई को पार्टी मनाने का बहार आचाईए साल में तीन बार में अपना बढ़्डे मनाता हूँ आप मैं तुम लोगों से भिलाओं आप आप नमस्ते ये राजीव बलोत्रा साब एक म्यूजिक कमपनी में मामुली मैनेजर की हैसियत से इनों नौकरी के शरुवात की थी आप तो टाप के बिल्डर है और फिल्मों में फाइनांस भी करते हैं क्यों बात में किसने बोला कि फिल्म बनाओ सब कुछ मिलेगा एक्षन फिल्म उनाई, एक्षन फिल्म उनाई, एक्टर उनोगी, एक्टर उताए, शेक्सी चक्रदारी बेबी, यह सेक्सी फिल्म मनाते हैं गुपतरो, गुपतग्यान, कामसुत्र, जवानी की कलिया, बलगी कburg वह इंस्युम बहुतारी हाँ बेबी कुछ जाम बाम हो जाए आ येस आहा भई लाइए कुछ भी लाइए राम प्रसाजी क्या लेंगा ब्लू लेबल मैं पीता नहीं ब्लू लेबल लाइए मांत्रा मांत्रा चलो चले स्काच अरे क्यों मांत्रा ये लोग आ मन लोग राम पारे बेबल लग तो होती है जुवे ये रजय है तो कि आहे रहे मैं बारटेकपर शड़ाँ थवरी देल में पार आजा नहां कंवें और रहा आजा क्योंपूर्ट ताइगर ये जाएएगर य्राएगर कितना हुआ गई शुट्टा देना हमरे पास चुट्टा नहीं है क्या बात करें सोगे नहीं है आपके पस अब इतनी रात यहां कॉन देगा मुझे चेंज कहीं से भी दा कर दीजो क्या हूँ अपिया है क िया पर नियुक्षा नहीं करता इसके पास चेंड नहीं है ऐसी कैसे सकता इसके पास चेंड नहीं है कितने हुए 40-60 रुपया एक मिनुट मैरे पास होगा लगता बोट निकल रहा है हुआ है कि अशनी केंट की की चैंज की डिम्हान सांस खाल रुट का लाख रुट भाकर अच्छा लगता है तरहां जहाज यह तो गया कर दी आ मेने करबर अब क्या करेंगे हैं तो क्या करेंगे लगे थावाज दावा जे आवाज अवाध तू चीज बड़ी है मस्ट मस्ट नहीं तुझ को कोई होश होश उस पर जोपन का चोश चोश नहीं तेरा कोई दोश दोश मदोश है तू हर वक्त वक्त तू चीज बड़ी है मस्ट मस्ट आशिक है तेरा नाब नाब दिल लेना देना ताम ताम मेरी मादे मेरी मादे मस्ट काम ताम बद नाम है तू बद मद मद क्या बात है बहुत चुप चुप नहीं कुछ नहीं तो फेर कुछ तो कहो क्या कहूं डर्तियों कुछ ज्यादा ना कह दूं कहने से दिल हलका होता भी है कभी-कभी आजनवी विमारम दे लेकिन तुम अपनी बीते दिनों को बोला नहीं सकती पिया दूर तो रह सकती हूं ना तुमने मुझे एक नई जिन्दकी दी है मैं पुरानी आदों में डूपकर इसे खोना नहीं चाहती लगता बहुत गमसा है मैं तो कुछ भी सहलिती राम अगर एक छोटा सा भी सहारा मिल गया होता नसीब में अकेला पन लिखा था अकेली जुलस्ती रहे इसलिए तो गाव नहीं भरे आप तो शिक अकेलापन कोई शहर नहीं दूर कर सकता उसे तो कोई अपना चाहिए कोई जसे वो अपना कह सके जो से अपना समझे कोई तो होना चाहिए जो हाथ पढ़ा कर धाम ले तुम्हें क्या लगता है क्या यह सच नहीं तुमने क्या खुद को कभी अकेला पाया है हरे नाए मैं त हम सब एक जैसे नहीं होते हमारी दस साल की शादी है इतने समय में एक दूसरे की खामयों का भी पता लग जाता है क्या कहा तुमने तुम्हारी तुम्हारी कौन सी खामिया राम मैं क्या बताओं मंत्रा ही जाद अच्छा बता सकती है जिन बातों में मुझे खुशी मिलती है वही उसकी नाराज़की की वजह हो खैर यह तो चलता रहता है तुम दोनों खुश हो हूं बहुत खुश है लाटरी मिलने के बाद मंत्रा बहुत बहुत खुश है तुम्हें कभी ऐसा नहीं लगता तुम्हें जो चाहा था तुम्हें मिल गया और कुछ भी चाहने की तमन्ना नहीं रही कितने खुपसुरत हैं ये पल मैंने खोना नहीं चाहती मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती राम मैं क्यों तान को फेलाओं मैं क्यों कोई दुआ मांगूं तुझे जब पालिया मैंने खुदा से और क्या मांगूं बाट रहा था जब खुदा सारे जहां कि नर्मते अपने खुदा से मांगने मैंने तिरी वफा स्क्राव बाट रहा था जब खुदा हो बाट रहा था जब खुदा सारे जहां कि नर्मते अपने खुदा से मांग ली मैंने तिरी वफा स्क्राव हो निजाचचर जब खुदा सारे जब खुदा सारे जब खुदा स्क्राव मेरी वावा के साज में गुझ रही है लैं तरी मेरी वावा के साज में गुझ रही है लैं तरी मैं भी हो तेरी जाने जा मेरी वावा भी है तरी तू ही जो मिल गया मुझे चाही और चासरा पांट रहा था जब खुदा साले जांके मैं मतें अपने खुदा से मां मिली मैंने तेरी वा फासनों काश मैं अपनी जिंद के प्यार में गुझार दूँ काश मैं अपनी जिंद की प्यार में यूँ गुझार दूँ वक्त पड़े तो दिल के साथ जान भी अपनी वार दूँ शायद इसी तरह से हो शायद इसी तरह से हो प्यार का हक अगासना बात रहा था जब खुदा सारे जहां की मैं मतें अपने खुदा से मागली मने तीरी वखात सर। लोग यहां तेरे मेरे प्यार को आज माएगे लोग यहां तेरे मेरे प्यार को आज माएगे तुझको अलग सताएगे मुझको अलग रुलाएगे अपना मगर है तैसना होंगी ना जुडा सरा बांट रहा था जब खुदा सारे जहां की नैमते बांट रहा था जब खुदा सारे जहां की नैमते अपने खुदा से मादने मैने तरी वफासरा प्हासरा बीई?? प्हासरा प्हासरा फ्हासरा फिर कब मिले? जब तुम कहो बैसे भी दो तेन के छिटी और बाकी है कंब दूिंस कह 변 देज़ा से ऺए क्यों मिलने के लिए क्या चल्दी कहते? माँ देज़ा आ जफिर नहीं ऐसे बात नहीं है क्यों नहीं का मिलनेंगे कब और कहा? कल चार बजे स्पोर्सक्राप के पास पक्का कल चार बजे स्पोर्सक्राप क्या है बेबी की एक अच्छी फिल्म बड़ी फिल्म बनाने के लिए जेब के दो-चार करोड तो लगी जाते बाकी दो हम बैठे ना मार्केट जे फाइनन्स दिलाने के लिए लेकिन अफ प्रॉफिट कितना होता है मनुभाई इस लाइन में हुनाफाथ स्काई इस दलिमेट बेबी राज स्री वाले परेशान है हाम आपको उन्हें कितने करोड का दंदा किया होगा बता पांसो करोड पांसो करोड का धंदा बेबी और शादी की से अच्छी डोकुमेंटरी मैं अब तक देखी नहीं है चंपल छिपाओ शादी के से कना वो सब होता है और अपने करण और जुन सोग करण राजे इंदुस्थानी सोग करण हम सब्सक्राइब रएशनुपाइब तुम्हारे राम पर्साजी बाकी के अधिकल देविल अधिल अब्लिया अर्यवाब अच्छे आदमी की बात कर तो अच्छे आत्मी किदि तुन थाजिर हो जातें रॉप, वे एंजॉइंग असल्स सो मॉज लेंगे क्या दोस्तों एक एक जाम इन करोड़ पक्यों के नाव तो हमारे फिल्म की शूरिंग अप चुरू हो रही मनु भाई शूटिंग अभी तो नेव नहीं डालिया चली दर्वाजा खट खटाने शूटिंग शूरू करने से अब बाई शूरिया चाहिए ना कोई सब्जेक्ट होना चाहिए ना बेवी हमारे आज के फिल्म में स्टोरी होती है क्या मनु भाई हम तो स्टोरी वाली फिल्म बनाएंगे अच्छा देवदास थी ना यूसुफ भाई की क्लासिक यूसुफ भाई अपना दिलिब कुमार क्या एक्टिंग के दिछो क्रेंगा मैंने बिना टिकेट के 25 बार देखी थी वेकर मनु भाई देवदास जैसे सब्जेक्ट हमारे आज के नए जमाने में चलेगा क्या क्योंकि आज कल के हेरोईन तो किसी बुढ़े जशादी करेंगे और अगर मान लो फस भी गई तो अपने पती को लात मारके देवदास के गले लिपड़ जाएगे और बाद में होगा क्या देवदास और पारो गले मिलके रात को डिसको में डांस करेंगे और हमारी क्या पुरानी पिच्चर को उठा के कॉपी करने रिमेक वह बनाई ना जब जब फूल खिले की राजा इंदुस्तानी चोरी-चोरी की दी लेके मानता नहीं वह शागिर्द का कबार रखिया श्रीमान आशिक में वह अनुपमने अच्छा काम किया दा शोकरे ने लेकिन चल और कॉन करेगा वैसे युसुफ भाई की कार्बन कोपी तो है वह वह चोकरा बिल्कुल वैसी एक्टिंग करता है अच्छा होँआ चोकरे ने मेरी बात मान लें वरना कहीं का नहीं रहता हुआ की बात मान लें मैंने क्या बोला कि देख शार्ट तू इधर उदर आथ पर मत कुले थी वह चोकरी मनु भाई मैं तो सोच रहे थे कि मधुबाला के रोल के लिए क्यों आप मुझे ही चीज कर लें तुम यह तो क्या चालीस साल पहले अगर तुम मुझे मिली होती न तो मधुबाले की जगह मुगले आजम में तुम्हें फिट कर देते हैं आप तो हर च समझे के आशिप के हिंपत से मुझें बोलने की अभी पूछना की के आशिफ पॉन था यह को जान देते हैं मुगले आजम पूरी किस ने करवाई मैं ने शापुर जी पालर जी को फौन किया था कि आशिव अच्छा चुक्राएं अपना बच्चा अब इतनी बड़ी चीज बना रहे तो भी थोड़ी से मदद कर दे बेटे तब जाके बनी मुगले आजा आप तो हर जगह बहुत पहुझे हुए मन्नु भाई अब क्या करें नाम ही ऐसा है मन्नु भाई रजनीकान श्रॉफ फुल स्टॉप कि अखेलिया ही हुए नहीं कि अच्छाइब कि अच्छाइब पोला मान चेयेंगे कुल्लंकुला रो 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 कि चुटी कर देते हैं जो करता है लपडा तु तु रो तु रो रो हां हमें बड़े सयाने बच्चे तुम्हें बताए कैसे दो और दो के पांच बना दे जादू कर है ऐसे हां तुम भॉले खाले हो मासूम हो हस्ते रहो तुम सदा खुश रहो तुम सिल्दगी में नयारण भरो बड़ा नाम हो काम ऐसा करो हम करेंगे हला मुला नाम जेंगे खुलन खुला आगाएगे हम सारे का मां सारे का मां आएगा शाओ काहे लिए हम सारे का मां हम भूप करेंगे हम गा मां कि जी मन हो तरका है कोई पिच्चा है कोई पत्का है समझ गए ना लला प्यार का रख सच्चा है वाकी रंग है जूखे एक बार ये लग जाए तो सारी उमर ना छोटे जिसके दिल में प्यार भरा है वो है बड़ा निराला कहने वाले सब कहते हैं उसे बड़े दिल वाला करना है क्या दिल में ये सोच लो फिर खेलो जीवन के इस खेल को आवाज तुम मेरे दिल की सुनो अगर हो सके तो मसीहा बनो हम करेंगे हला खुला नाजेंगे कुला खुला आएंगे हम सारे कमा सारे कमा आएंगे हम सारे कमा काएंगे हम सारे कमा हम खूप करेंगे हम कमा में जीवन धू तरका है कोई कच्छा है कोई पुता है समझ गए ना लला तकलिया तकलिया तक्यात आपको बस है नहीं ने बेबी तकलिया माने उर्दु में बोलते आउट एक्जिक तकलिया शेहन्शाओं का शेहन्शा बाश्या अकबर जिल्ल इलाही मुगल आजम तश्रीफ ला रहे हैं शेहजाद सलीम एक मामूली स्रक्कासा हमारे महल की शान नहीं बन सकती ये एक नापांक हरकत होगी और फिर सलीम बोलते हैं जिल्ल इलाही ये सलीम अनारकली को इख्तियार दे तुलिप कुमार और दुनिया की कोई बी ताकत मुष्यनारकली से लग नहीं कर सकती ये शारोगा सुना आपने सुन रहे हैं और उसके बाद लड़ाई शुरू लड़ाई शुरू खुब घोड़े भागते चले आ रहे हैं जोड़ते हैं अर दॉरे बादे चले आर भाग जब प्यार किया तो डरना है जब प्यार किया तो डरना है एक्टर बनने आते है रूल फार दो जाते है बेबी एक काम करो, तुम दस लाग रुपे का इंतजाम कर दो, दस लाग का इंतजाम करो, मैं सलीम और जावेद दोनों को मिलाता हूँ, दोनों को मेल कराता हूँ, और एक नई दीवार बनाता हूँ, शारुकर आमिर के साथ, तुम दस लाग का इंतजाम कर दो, शारुकर आम माँ क्या हुआ देड़ा वो जो गुंडे लोग है ना वो हमारी स्कूल के बच्चों को नशीली चॉकलेट्स खिलाते हैं अब तुम जाओ मैं देखता हूँ बाई माँ बाई देड़ा क्या चलो बच्चों अपनी क्लास में जाओ चलो जाओ चलो जाओया चलो शाने शाना बंचल खफब करती झाहाँ वजा. जो अख अबस अदु ईग हॉ अई हुआ बपल अबस यह हुआ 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 आप किसकी बारी है? बस अंटी बस और नहीं खा सकती अरे अभी तो आधी लिस बाकी है शाम को आके खालूंगी अच्छा शाम को शाम को आपको बुलाया किसने? क्यों? ये मेरी बेटी है जब चाहे आजाए बेटी? लेकिन आप तो मेरी अंटी है मैं आपकी बेटी किसी हुई? मैं तो अपनी मा की बेटी हूँ है ना देडा? हाँ बेटी इसे कोई बात नहीं हम अदला बदली कर लेंगे मम्मी को यहाँ भीज देंगे और अंटी को घर ले जाएंगे देडी, देडा देखा बेबी, इसे कैसे है महुरा दी कोई केंडलियर देखो, डेट लाग का बाड़ा दिया है देखा कैसे सब मुक्सी शराब कीने आ गये है यह हमारे उद्योग मंत्री अनिल कुमार शिंडे है फिल्म इंडस्टी में इनका बहुत बड़ा इल्लिगल फाइन्स, गयर कानूनी फाइन्स है दिलके इतने अच्छ है इंसान है कि सिर्म नई लड़कियों का स्क्रिन टेस लेते हैं अरे तीवारी जी आव बेबी ये तीवारी जी है नए नए चेहरों को टूनना इनका काम है बेबी वीटी स्टेशन और बॉंबे सेंटर स्टेशन पे जो भी कोई गाड़ी आती है उसमें पैसेंजर से ज्यादा स्ट्रगलर लोग उतरते हैं एक्टर बनने के लिए इनके पार वीटीर स्टेशन और बॉंबे संटर का पूरा कॉंट्रेक्ट यह वांके सोल डिस्ट्रबिटर है यह सुबह की पहली गाड़ी से उतरी जिया मनु भाई शारुखान नहीं लिख रहा करी हाँ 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 बैक लेबल बहुत बड़े लोग आए आजी तो वह गर पे ले 99 में आओ डेट नहीं यह अभी तो क्या शारुख को निकाल दिया बेवी जब वह सरकश सीरियल में बुलाटी मारता ताना तब मैंने उस लड़कों को बोला था कि तेरे में कुछ है तू आगे जाकर कुछ बनेगा डेफिनेटली अब वापस मैंने उसको सरकस नहीं बेजा गुमाता है शारुग करता है शारुब ककरा करता है यह तिन बार मुझिक गुमाता है आजागर बेबी ये संजू मेरा मतलब है रशीद आजकल मार्केट में बहुत खान गुम रहा है न तो हम भी अपनी तरफ से छोड़ देते हैं ये खान सब के छोटे कर देगा हाइट में भी बड़ा है लेकिन मनु भाई मैंने आपको पचास लाग रुपी दिये शारुक को साइन करने किली वही तो बचाकर मवरत में लगा है न बेबी ये देखो ये शैंडेलियर देखो ये कितना मेंगा है ये पार्टी ये कैमेरा ये लाइट्स ये पबलिसिटी साथ काम एवन होना चाहिए समझे शारुक को साइन नहीं करने के यही तो फाइदा है अरे प्रमिन भाई मैं मैं भी वीडियो राइट्स मेच के आता हूं बेबी हाँ चाहिए वीडियो राइट्स जूमर पप्रिसिटी लो आ गई मेंशाब आओ थैंक यू आओ आओ बेबी मैं तुम्हें दर्वाजा तक छोड़ें नहीं मनु भाई मैं खुद चले जाओंगी रहना दीजिना खुद चले जाओंगी तो हमारी फिल्म इंडर्सी में उसूल है इस हाथ दे तो इस हाथ ले ले लेगा क्या सब कुछ मतलब धन दावलत इंडर्स तो फिर बचेगा क्या हजा मत अच्चा बोले मुझे बहुत मैसूस होता है राम अपनी छोड़ी सी परी के लिए कि कहते है मा के बिना पच्पन दूरा रह जाता है तुम्हें कुछ तो करना पड़ेगा क्या कर दे गरों मुंत्रा तो किसिकी बात भी नहीं समझती कुछ भी करो कैसे भी उसेक लादो जा दून उसे ऐसक्ति हां वह आँ यह नहीं देखा अंकता या अपने अरे ये ये तो पकड़कर रखा है आजकल रास लीला कर रहे हैं क्या नहीं मैंने अपनी आखों से देखा है यह सच नहीं हो सकता तो मत करो मेरा याकिन पहले से आधी लोटरी तो वेटर्स के नाम पर नियोचावर होई चुकी है बाकी की आधी भी उसी के आथ में थमा देगा और फिर टाप अब ठीक है आधी आधी यू लाया यू चीट मैं तुम्हें मान को तीपा तुमने देखा आजका आखवार जाने क्या क्या लिख दिया है मेरे और राम जी के बारे में हम उखां उने गसीट लाएं ये अत्पार वाले भी ना एक शरीफ आदमी को चैन से चीने नहीं क्या सोचते होंगे राम मुझे तो बहुत फिक्र हो रही है कहीं वो मुझसे मिलना ही ना बंद कर दें मालूमें अगर ऐसा हुआ तो मैं सेह नहीं पाऊंगी मैं उनकी बनाब रह नहीं सकती और हमरे बिना तुम हम तुम्हरे पति हस्बें मो तीलाल बिहारी पीउके पीया हाँ जी रहे हम पड़े पुरह पड़े करेशम का लिखे आ साशुरा कि इस्पेक्टार और रेस्टराट वालि मा प्यार पैस्वार मान के पीयो मान के अरे तुम तो हमरे खेला मैं हमीं का पचाठ ते ना जाय सालुकार ताही है शकल से में क्या लगती हु तुम्हें क्या What is this? The man with the golden heart is having an extra miracle affair? क्यों जूट है? क्यों जूट है? क्यों जूट है? तुम तो कहो गही और ये फोटोग्राफ चिपकर खड़े हो इसके साथ क्यों तो ये फोटोग्राफ पी जूट है? तुम तो कहो गही ये तो सिर्फ फोटोग्राफ है क्या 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 होगा तुमने इसके साथ क्यों उस पुचारी पर वायात इल्जाम लगा रही हो पेचारी पेचारी को तुमने धाय करोड रुपे दे फिर पेचारी को तुमने रेस्टरान खरीद कर दे दिया फिर पेचारी के साथ रूमेंस करने भी तो बहुत जरूरी था त तुमना उसका क्या नाम है उसका राम पसाच जी नमर वा का है गजब अरे एक फोन वा कर दोगी तो हमरा भी कल्यान हो जाएगा इन धोपड़ा वैसे भी कहां छपे अकबार में और कि इतना अच्छा लगेगा है रेस्ट्रेंट वाली के साथ उसका हैंसम हस्में विक पहन का फोटो खीचाएंगे तुमरे साथ और फिशादी पर कहां खीचा था वो फोटो वोटो शादी वो शादी नहीं धोका था एक नाब वालेक के साथ गयर कानुनी शादी थी मुझे बेशना चाहा था तुमने अकबार वालों पर भरोसा मत करो मंत्रा सारा से जूटे है यह ल यहां सब कुछ सब कुछ सब कुछ मेरा है मेरा अनरस्टाइंड लेकिन डैडी भी तो आपके ममी तुछ उपने अपने अपने पास हम चाहरे है तुम्हारे पापा के घर को छोड़का जा रहा हूं चलू माँ चलू बढ़े बढ़े कि अखिर होई गया जो भी हुआ बहुत अच्छा हुआ सर्थी अरे हमारे बापु का भी स्वतंत्रता दिन आई है हाहा आता दी मिल गई उन्हें लो आगे पहुत बरदास्तिया मापु ने कि को मारा होगा इसलिए आज खर छोड़ दिया मैनु भाई कहा था ना आपसे कहसे न निकाल दिया तो मंत्रा नाम नहीं मेरा आइम यर नाइस पेवी ना टाइगर अगता उस बुड़े को लेकर तो हमसे आज तक हफा हो लेकर वह बुड़े तुमारा बिगार भी क्या लेता है फकात दस मिनट के मज्जे के लिए देरो नोट भी तो देरा था देरा था कि नहीं पास्टर्ड और एक तुम हो वीचारे बुड़े घटी का धी कटवा दिया जो होना फास हो गया अब तो हम माला माल हो गया अब तो हमें वैसे भी किसी बुड़े का दुड़ अार बस तुम्हे काम करना मुद्ड में प्रसाध साथ अपना चक्का चलाती रहना कुछ नहीं कहेंगे अटाप तुम्हार जैसा कमीना आदमी हम अऊंस तक नहीं दे निया निया लाइन सी खा देंगे रहाम कसम तुम यहां से दिखलते हो या नहीं और हम बोले ना तो ठीक है मरो यहीं में जारे हूं दीपा व्हbern atom हुले बार निकालेगी क restauration कह Kath 했는데 जाने जाक आ रही हो धानो में जान में जान रहा है मत निलालवे आ रिये है हमारा नाम अरे रामपरसाद तुम इस वक्त आओ आओ सब खरेत ना अरे कौन आया इस टाइन कू अरे बापू तू अरे रात के साड़े बारा बज रहीं कौन सी फिल्म का नाइट शो देखके आ रहीं ओ समझा अकेले हम अकेले तुम फिल्म की स्टोरी तेरी लाइफ में भी चालू हो गई है फरक सरफ इतना है कि उदर हीरो घर के अंदर था तू घर के बाहर है कोई बात नहीं बापू आज़ो बेटा पर बापू तेरी और पिया की अख़बार में फोटो पे फोटो चप रही है यह सल्मा खराटे बंद कर देख कौन आया है अब तक तेरा इंतजाम कहीं कुछ और नहीं होता ना तू अपना विस तरह इदर ही बिचा सोचके तो यह आथा बापी लेकिन बच्चे बहुत है ना अब क्या करें बच्चे तो बच्चे हैं अल्ला की देन है अच्छा सल् सल्मा बैब सो सकती है मैं और विस तरपर नहीं बैबी ने नीचे सोने का फैसलें कर लिया अब तू बता देरा क्या अब रो रहा होते हृ और बहुत बहुत नहीं है यह यह डिन की बात है को शार्ण कर दो और चलिएँगे तब तक होटेल में रहा लूँगा आप तक अलूफ कर रहे हैं भाज़ा तक अलूफ की कोई बात नहीं है भावी मैं होटेल में रह जाओंगा कुद आफस भावी खुद एकबाल भाई बेटा किसी कुछ सताना मत अट बीया गुड गल कुद आफस जैसी तेरी बर्जी थैंक यो मैं हेल्प यो सार जी मुझे एक कमरा चाहिए शूर सार गुड इवनिंग मैं आप ये इनके साथ है पिया तूम गराजी विद्धरफाग है यह यह एक तो आफस दाफ डबल रूम सर नहीं नहीं अलग अलग कमर चाहिए ए वज अ फ्कुर्स सर दिस्सिस्योकी और माम दिस्सिस्योकी बल बॉइ लगज थैंक यह वलकम सर अजे कर रहे है यह वही लोटरी वाल कपल है मैंने भी तो नंको साथ वाल कमरे दिया है तुम यहां रहां बस और तुम बस और तुम बस कुछ हालाती ऐसे थे लेकिन तुम यहां कैसे हैं मेरे भी हालाती कुछ ऐसे हैं इंप्रेस वालों ने थे जीना मुश्किल करतिया है थे यहां तुम। कि यह तुम वाकर यह जीव इक्तिफाक है लगता जान बूझ के हमें स्वीट रूम दिया गया और हॉल कॉमन है मैं चलो थोड़ी देर रुको ना राम स्वीट में छुप्तिफा था जान ला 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 ला… ला ला ला… Heaaa… जाजा है बर्दू जवान मैं जवारतू देनों के चतरंग पढ़ ये धड़ तनों की गुत गुतु तेरा बदन मेरा बदन वफा बेरे मदन जवारतू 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 हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है आपुसं लज्नीबए हैं तो ओजाने मनं ओजाने मनं तद जाने जाने है आरीजू आरीजू जबाए तेरा पतर, मेरा पतर, वक्वा मेरे मता जबाए तो जबाए कि अच्छारे माफिए अब आप क्या है एक तरह सवाल में जवाप एक तरह आप था जिए है कि अब नियुक्त अब बिसोरने से क्या फाइदा रो रोके आखे खराब कर रही है अपनी राम प्रसाज जी आने वाले नहीं है लात मारके तुम्हें घर से बाहर निकाल दिया है समझ लो अरे इसका मतलब यह तो नहीं कि वो उस चुड़ेल के साथ बुल्चहरे वड़ा है रात को उस कमीनी में ऐसा है क्या मनु भाई उसे चोड़ूगी नहीं चोड़ूगी उसे मे भूण बर आज चाहिए बेबी तलाक लेलो कि अधाला इसमें इतनी चॉंकने की क्या बात है लेकिन मन्यु भाई मैं तलाक कैसे लिसकती हुँ ने तलाक की कोई वजह भी तो हले चाहिए बेबी बेबी वजह होती नहीं है वजह बनानी पड़ती है निकालनी पड़ती है ढ जी अब यह सोच लो बेबी कि तुम्हारे पती का तुम पे अत्याचार हां यह कैसी वजा है राम का मुझ पे अत्याचार मैं जानता हूं है उल्टा लेकिन अब क्या करें बोलो लेकिन वह जूट तो होगा ना एक काम करते हैं माला सिना की तीन चार पूरानी फिल्म में भी यह बात जमेगी नहीं लेगी और हेरोईन तो अपनी इमेज बनाने के लिए आजकल अधेर उमर तक शादी भी नहीं करती है और करती विए तो छुपा के रखती है लेकिन मनुभाई लोग क्या कहेंगे कहेंगे पेटी को छोड़ दिये को हमेशा उल्टा सोचती हो इस तरह से जाती है एक इमेज बनती है समझा करो तुम राखी जया अफ्रदा बनती है और मनुभाई की इमेज का भी तो खैल रखो अब इस उमर में बेभी का हमारे लिए तो एक ही बेभी है हमारी बेभी है हरे हमारे साथ रहोगी ना तो नेक्स्ट येर फिल्म फेर आव जाती का इल्जाम लगया मुझ पर कबकी मैंने उससे साथ जाती मैं तो मैं तो उसकी हर बात मानता आया हूँ डैडी ममी इसले नहराज थी कि आपकी और आंटी की फोटू अगबार में छपी थी प्लीज मा प्लीज सची तो कह रहे है सारी फसाद की जड मैं हूँ अगर आपको रुपे दिये तो आपका भी नहीं मिलती मा समझा करो तुम्हारी ममी हमेशा के लिए तुमसे दूर हो जाएगी तो होने दो ना देडी वो कुन सा मैसाद रहना चाहती है अच्छा अब आंटी ही हमैसाद रहे ऐसा नहीं कहते वेटे वो तुम्हारी माँ है ने लौटरी के पैसों का दावा किया है अब इसकी क्या जरूरत ओफो बापू तेर को कैसे समझाओ कि टेड़े लोग सीधी उंगली से घी निकालने की कोशिच कभी नहीं करते और आपकी मैडम तो कुछ जादा ही टेड़ी है लेकिन मैं तो लोटरी के पैसे उसे देने के हमेशा तयार था मैं जानता हूं कि उसके आम देनी इतनी नहीं है कि वो अपने आपको संबाल सके और फिर उसकी जरूरते भी जाता है ना लेकिन मामना कोट के बाहर भी तो सुलजाया जा सकता था कोट में जाने की क्या ज़रूरती पीया जी इनकी मैडम का नाम है मंथरा उन्होंने अपना अख हमेशा लड़कर ही लिया है लड़ाय की नौबत आने ही नहीं दूगा शारी पैसे उसे ही दे दूगा और आप कहा जाएंगे बापू तीर स्यात्रा पे जाने का एरादा है खुद के लिए काफी कमा लेता हूं इकपाल भाई इतने पैसों की जरूर पाउडर रूज वगरा भी अपनी बीवी के लिए खरीते हैं या नहीं जी खरीता हूं अपने पैसों से खरीते थे जी हां तो क्योंकि यह आप अपने पैसों से खरीते थे लेकिन आपने कभी ऐसा दावा नहीं किया कि यह पाउडर लिप्स्टिक वगरा वगरा आपके ल तिब के नाम क्यों मैं पूछ सकते हैं क्यं दे दिया मैंने वादा किया था वादा कैसा वादा प्यार का one-ए들 जिनम-ए들 की प्यार का prawda है ओब्जेक्शन माण इस सवालों का किस कोई तालूक नहीं तालूक है मीलॉट तालूक है इंस्पेक्टर राम परसाद का एक मामूली वेटरस को यू धाई करोड रुपया टिप में दे देना महस दर्या दिली नहीं है एक बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा है मी लोट इसलिए आगे की कारवाई शुरू करने से पहले कि मैं अदालत से तर्खास करता हूं कि मिस्पिया को अदालत में पेश किया जाए पिया जी आपको राम परसाद जी कैसे लगते हैं मैं उनकी कद्र करती हूं आज की जमाने में उनकी जैसा कोई मिलना बहुत मिश्किल है तो बात यहां तक पहुंच चुकी है बात कहीं तक नहीं पहुंची है आप जैसे लोग राम को नहीं समझ सकते वह आपकी छोटी समझ और गंदे सब्सक्राइलाद से बहुत ही उपर हैं हाँ हाँ वो तो होंगे ही क्योंकि मुझे थाइक रोड़ जो नहीं दिया वैसे एक बात और मेरी समझ में नहीं आती मिस्स पिया आम सॉरी मिस्स या मिस्स पिया कहूं आपको कि आपकी शादी तो हो चुकी है ना क्या बात है आपको ये भी याद नहीं कि आपकी शादी हो चुकिया या नहीं शादी हुई थी लेकिन वो गैर कानूनी थी तो आपकी शादी हो चुकी है फिर शादी के बाद पांच साल आपने रिमांड होम में बिताए क्यों क्यों आप जवाब नहीं दे रही मिस्सिस पिया वर्मा आप रिमांड होम क्यों गई थी बताएए ना को bypson केल्जांबे मीलाओड कों केल्जांबे का तो कि आपका करते हैं तंदा करते हैं जे जलाली का बिहारी जी आपका कहना है कि पांच साल पहले पिया वर्मा से आपकी शादी हो गई जी आप दोनों पति-पत्नी के संबंद कैसे थे का अरे मेरा मतलब है जी कि आप दोनों पति-पत्नी के बीच में रिष्टा कैसा था कहा यह का रिष्टा इसके सवरे मावाग छुटकरने में स्वरक सिदार गए हम तो तरस खा के इसके मांग में संदूर भर दिये बहुत अब का साफसा बताएं हजूर प्यों तो गौओं के जमिदार से पहले ही अपनी नसुतरवा चुकी थी प्यारी जी आपको याद रहे यह बात आप अदालक में कह रहे हैं कहीं भी बोलते हं ताल ठोक कर बोलते हैं हजूर बद्दार बहुत फज्यत किया हमारी बहुत फज सिरे पैस्वन की खाती रहते हमको तो बोलने में भी शरम आया तो और कुछ बताना तो आम बता अब नहीं बस आप जा सकते मिलोड इंस्पेक्टर राम परसाध हर जगा यही कहते भिरते हैं कि यह उनका वादा था इन्होंने अपना वादा निभाया यह कैसा वादा था मि अगर कोई इनसान 1.5 कro Tropay किसी को अपने वादे के लिए अगे मिलोड दुनिया में ऐसे कोई इंसानना ही है अगर कोई इंसान है तो जा तो सरफिरा है यह बेवगूफ लेकिं जा दक राम परसाध्जी का सावल है उन्हीं तो बेवगूफ लगते हैं और नाहीं सरफिरे ह इन पर डौरे डालकर इंप इस जताकर इने सब वांग दिखा कर, क्योंकि इने पैसा चाहिए था, मिलोड ये पैसे के लिए कुछ भी कर सकती है, ये एक ऐसी औरत है जो पैसे के लिए किसी की रखेल बन सकती है, इस ने मंत्रा जी के बसे बसाई घर में आग लगा दी सिर्फ अपने मतलब के लिए मिलोट ये औरत के नाम पर गिनावनी शेकल है बस वकील साब बस बहुत हो चुका बहुत कीचर उचाल दिया आपने सिर्फ पैसो के लिए धाई करोड रुप्यों के लिए दे दिये मैंने धाई करोड रुप्य मत्रा को जच साब भरी अदालत के सामने आज मैं कबूल करता हूँ कि लोटरी के सारे पैसों पर सिर्फ मत्रा का यहक है ये रुप्य मैंने किसी को अंधेरे में ने दिये दिन दाड़े दिये खुले आम दिये और आपकी अदालत ने इसे साजिश करार दे दिया और वो औरत जिसे ना ही अपने परिवार की चिंता है ना ही अपनी अउलाद की जो ना ही एक आदर्श पत्नी है और ना ही माँ उसे आपकी अदालत ने देवी का खिताब दे दिया मंत मैं जो कुछ भी कर रहा हूं अपनी बेटी के लिए कर रहा हूं उसकी खुशी के लिए कर रहा हूं जिस ओरत ने उसे मा का प्यार दिया आपने उसे रखेल करार दे दिया जिस ओरत ने उसे अपने हाथों से खिलाया पिलाया आपने उसे वैश्या का खिताब दे दिया उसे रखेल करार दे दिया मिलाड रखेल प्या प्या अबर के आग जुनाए के पर के आग जुनाए के तो जल जाए गुल भूखे हो वो रब रूठे तो अब रूठे किसी का यार कदी ना रूठे और आप रूठे तो रूठे किसी का यार तुभी ना रूठे किसी का यार तुभी ना रूठे सब देखे जब गिरकर कोई शीशा तोटे छंसे सब देखे जब गिरकर कोई शीशा तोटे छंसे वो आवाज न सुने कोई जो दिखले तोटे हमसे असर किसी पर कोई शीशा तोटे हमसे असर किसी पर कोई शीशा तोटे हमसे रब रूठे तो रूठे किसी का यार कभी ना रूठे किसी का यार कभी ना रूठे किसी का यार कभी ना रूठे मैंने अपनी पहली मा तो खो दिया है डेडी मैं मैंनी चाहती कि अपनी दूसरी मा भी खो दूठे जाओ डेडी जाओ दून के रो डेडी जाओ जाओ डेडी जाओ मुझे मा चाहिए डेडी मुझे मा चाहिए मुझे मा चाहिए डेडी मुझे मा चाहिए हाँ बटे हाँ हाँ अपना देह जलता चंदन जिसमे है यह जादू अपना देह जलता चंदन जिसमे है यह जादू चितना इसे जलाए कोई उतनी आए खुश्बू सब कुछ रिद जाए अपना ये सब कुछ रिद जाए अपना ये खुश्बू कोई न ले तेले रब रूठ तो रूठे किसी का यार कभी न रूठे रब रूठे तो रूठे किसी का यार कभी न रूठे हो भकिया खुश्बू आए गीता जल जाए गुल्मूठे किसी का यार कभी ना रूठे किसी का यार कभी ना रूठे जी सार यस सार यस सार ठीक है सर ओके सार यह बापू पिया की ख़वर मिली कोई ख़वर नहीं बतानी कहा गई हर वो जगर ढूंड़ा जहां मिला करते थे बतानी वो मिलेगी या नहीं बिलेंगी बापू जरूर बिलेंगी तू फिकर क्यों करते हैं फिकर फिकर तो अब हो रही है मुझे एकपाल भाई जब मैसूस होने लगा कि अंत्रा को मा चैसे मामी लेगी जिंदगी की गाड़ी तो पह यह पर चलती है एकपाल भाई अगर पिया मुझे नहीं मली तो तू मायूस काई को होता है अच्छा एक बार बता तू उसको रेस्टूरेंट पे देखने गया था कई चक्कर लगाए वह उदर जरूर वापस आएंगी बंधरा को पैसे जो चुकाने है देख रेस्टूरेंट दो तिर में जपत होने वाला है तू एक बार उसको देखने उधर चला जाएंगी मेरा दिल बोलता है उतीर को ज़रूर भी लेंगी आप कहते हैं तू चला जाओंगा एड़ी हम भी चलेंगे आपके साथ हाँ बेटे रखके कुदा फसी अगल माय रभाः रहाँ रभाव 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 अंदर ही है आज हम उनको जाने नहीं देंगे क्यों आयो यह क्यों पिया अब बर्बादी के लिए बचा ही क्या है जो मेरे मनुसाय को डूनते चले आयो जाओ इससे पहले की मेरी बद्लि से दी तुम्हारी जान ही न ले ले ओम एक दूसरे से ना ही मिले तो अच्छा है क्या यह हो गया तुम्हें नहीं कुछ नहीं वस तुम यह क्या कह रही हो तुम ने तुम मुझे जिन्दगी दिये प्यार दिया है पिया मैं तुम्हारे बगयाद खैर तुम एक्या मालू मैंने यह थीन दिन तुम्हारे बिना कहसे गुजारे खुशी क्या होती है मैंने तुम ही से सीखी है रुपिया, पैसा, दन, दॉलत, मुझे किसी की ख्वाइश नहीं थी, इनका तो मैंने सोचा भी नहीं था, तुम इतना भी नहीं समझ सके, पिया, तुम्हारे साथ कुछरे हुए हर पल के लिए, मैं हजारों ऐसी दॉलते होने के लिए तायार हूँ, नहीं रांग, प्लीज, मेरी बंदसी भी तुम्हे कहीं का नहीं छोड़ेगी, मुझसे और तुम्हारे ये बर्बादी नहीं देखी जाएगी, तुम जाओ यहां से, कौन कहता है तुम मेरी बर्बादी, उपिया, कौन कहता है मैं बर्बाद हूँ, सब कुछ तो है मेरे पास, एक इज़दार नौ बर्बादे पिया तुम कहा करती थी, आंतरा को एक मा की जरूरत है, मेरी बेटी को एक मा की जरूरत है पिया, अब अगर तुम रोट गई, तो इस बचारी के लिए मा कहां से लाओंगा मैं समझातियो देडी अँटी, अब मैं आपको अँटी ने कहूंगी मैं अपको मा कहूंगी मा मान जाना मम्मी, प्लीज, मान जाना मम्मी, प्लीज, मान जाना मम्मी, प्लीज, मान जाना मम्मी, प्लीज, हाब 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 जाना मम्मी, प्ली तरी रवार वार वार और क्या क्या करना होगा मुझे? क्रिकेट शीकना होगा क्रिकेट? हाँ मैं से रिकाऊंगे आपको हम लोग रोश आम को क्रिकेट खेलें तेंडूल कर भी इनी के पास शीक कर गया था राइट मा? सुनिये जी बड़ी भूग लगी है कुछ खाने को मिलेगा अब तो यह उटल बंद हो गया है बसे ठहरी शाय कोई पावरोटी बची हो आप अंदर तो आईए देखे एक टुकडा भी मिल जाए तो मुझे कर बहुत महरवानी होगी मैं पानी के साथ खा दूगा नहीं पानी क्यों मैं चाय बनाती हूँ आप बैठिए मैं आउभारत टाइम्स का एक समवाद दा था पलास्तु पिछले कई दिनों से आपको वेटरस पुलीस वाला और उसकी बेठी की कहानी सनाते आए आज उन पर मुसीबत का पहाट उंतने के बाद हूँ मैं खुद एक गरीब आद मी बनकर उनके रेस्टरांट में लेकर अपना सब कुछ खो जाने के पाद भी उस भली जोडी में इस भूखे का पेट पर यहां तक कि बस पकड़ के जान को पैसे भी नहीं हां तो कब शुरू हो रही हमारी फिल्म मनु भाई फिल्म के दंदे को भूल जाओ बेबी फिल्मों का बहुत बुरा आल है आजकल अभी देखो नों दिल से ऐसी फ्लॉप होगे यह पानी तक नहीं मांगा मनु भाई मनु भाई मैंने आपको कहा कहा नहीं ढूना मनु भाई फुराने मकान पर गई तो पता चला कि वो किराय का था मनु भाई हमारी फिल्म कब कंपलीट हो रही है फिल्म हां बेबी यह पांच करोड में फिल्म बनाने चलिए और चार-पांच करोड ले आ तो फिल् को छोड़ के आ गई वह मुझसे शादी करेगी बद्राद बाहर निकल दी के मुझे जुता मारूं मुझे तूते मारेगा कमीने प्रोड मेरे सारे पैंसे खाकर मैं तो छोड़ों के नहीं करेगी क्या तू क्या करेगी दूबई फोन करेगी अब ऐसी कमीनी औरत का तो भाई प्रोफिट है अभी टीना का फोन आ है टीना मुनिं बोल रही थी मन्नु भाई धिरुबाई बहुत परेशाने परेशाने है शेर्स बेचना चाहते है अभी क्या है बेवी मेरे पास तीस परसंट का तो इन्वेस्मेंट है तुम पच्चीस परसंट लगा दो तो हम एलन्टी कंपनी के मालिक हो जाएंगे एलन्टी कंपनी मुनाफ़ा कितना होगा मनु भाई स्काइज दे लिमिट बेभी स्काइज और मनु भाई में चेहर बाजार के दुनिया में मेरा नाम है हर्शद भाई हर्शद भाई रजनी कांथ श्रॉप फुल स्टॉप अरे यह सब क्या है चलो देखते हैं अरे चलो बस्काइब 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 वेखने आपके जैसे सब हो तो कितना अच्छा हो शुचिन तक दड़ी एक इसी छोटी लड़की ने भेज़े पचास उरपे राम और पिया के इस भली जूड़ी का साथ सारे हिंदुस्तान ने दिया बच्चा बच्चा बूढ़ा बूढ़ा हर नौजवान ने इनको अपनी हैसियत के मताविक मदद की इसी तरह से पिया ने अपना नीला मोता हुआ खोकल बचा लिया और राम ने फक्रक्रक्ण ने के साथ अपनी पुलीस की नौखे लिए और बेटी अंत्रा ने हैं मैं अंत्रा अपने डैडी राम प्रसाद की शादी पिया से ताय करती हूँ आप लोग जरूर आएगा है अपना वाल बचक्रा लिया और राम प्रसाद की शादी पिया खोकल अे लिए खाया के एंप। झाल झाल झाल